Assalamu alaikum students, welcome to new uh, new video. Today we are going to start the topic ripple tank. तो आज हम रिपल टैंक में ये डिस्कस करेंगे कि हम जो प्रॉपर्टीज़ हैं किसी भी वेव की जो इसके अंदर प्रोड्यूस होती हैं उनको हम कैसे डिस्कस कर सकते हैं, किस तरह हम जो इसको यूज़ करते हुए वाटर वेव्स को uh, उनकी प्रॉपर्टीज़ को डिस्कस कर सकते हैं। तो let's start. Ji students, तो जो वेव्स होती हैं उनकी बेसिकली तीन प्रॉपर्टीज़ होती हैं। Number one reflection, two refraction, third diffraction. तो इस रिपल टैंक डिवाइस को यूज़ करते हुए हम इन तीनों प्रॉपर्टीज़ को डिस्कस करेंगे। सो फर्स्ट ऑफ ऑल हम जो है रिफ्लेक्शन को डिस्कस करते हैं कि reflection of water waves basically क्या होती हैं। जी स्टूडेंट्स, आप लोगों को सबसे पहले तो रिफ्लेक्शन की डेफिनेशन का पता होना चाहिए कि बेसिकली रिफ्लेक्शन है क्या चीज़। तो when waves moving in one medium, waves जो हैं वो एक मीडियम से आ रही हैं, fall on the surface of another medium, और वो किसी और मीडियम के जो सरफेस है उसके ऊपर फॉल करती हैं। तो फॉल करने से होता क्या है, they bounce back into the first medium. अब इसकी मैं आपको सबसे स्मॉल जो एक सिंपल सी एग्जांपल देता हूँ कि लाइट जो आती है, सन सन रेज होती हैं, अगर हमारे हाथ में मिरर हो तो जो एयर के अंदर से जो लाइट है, लाइट रेज गुजर के आ रही होती हैं, तो पहले एयर मीडियम होता है, तो फिर वो क्या होती हैं, आपके हाथ में अगर शीशा है तो आपने मिरर के ऊपर उनको वो टकराती हैं, तो अब वो किसी और सरफेस के ऊपर आ चुकी हैं। अब जो उनका मीडियम है वो क्या है, वो मिरर है, तो वो मिरर की सरफेस के ऊपर आती हैं। तो अब टकराने के बाद क्या होता है, वो जो है वापस चला जाता है। आपने अक्सर किया होगा, आपके हाथ में मिरर हो तो आप जो रिफ्लेक्शन होती है वो लोगों के अपने भाई या किसी की आंख में जो है डालते हैं और उसको तंग करते हैं। तो ये बेसिकली क्या है, ये रिफ्लेक्शन की एग्जांपल होती है कि जो लाइट है वो एयर मीडियम से आ रही होती है और मिरर के मीडियम के ऊपर जो है वो फॉल करती है। फॉल करने के बाद क्या होता है, वो अगेन जो है उसी मीडियम में वापस चली जाती है, मतलब रिफ्लेक्ट होके एयर के अंदर ही वापस चली जाती है। ठीक है, तो ये बेसिकली वही बात है कि moving in the one medium fall on the surface of another medium. Another medium का मतलब है कि वो क्या हो सकता है, वो uh, कोई और मीडियम, जिस तरह मिरर था, they bounce back into the first medium, तो वो दोबारा ही एयर के अंदर चली जाती हैं। तो ये तो एक सिंपल सी एग्जांपल थी। अब हम यहाँ पे हम जो है लाइट रेज की बात नहीं कर रहे, हम यहाँ पे बात कर रहे हैं वाटर वेव्स की। As such that the angle of incidence is equal to the angle of reflection. Ji students, अब ये देखें, यहाँ पे आप लोग ये सपोज करें कि हमारे पास ये वाटर वेव्स आ रही हैं in the form of straight lines, और हमने आगे कोई और मीडियम रखा हुआ है, कोई डिस्टर्बेंस रखी हुई है, ठीक है।
कोई आपने हर्डल रखा हुआ है, तो ये आप यही सपोज़ करें कि आपके पास ये एक ग्लास है, ठीक है, एक ग्लास पड़ा हुआ है, ग्लास की एक स्ट्रिप है, तो जब वाटर वेव्स आएंगी तो आके ये ग्लास के साथ टकराएंगी, तो वो किसी एंगल के साथ आके टकराएंगी, कुछ ना कुछ एंगल होगा। तो जब वो टकराएंगी आके उस वक्त जो एंगल होगा उसको I represent theta, I represent angle of incidence, ठीक है। इंसिडेंस का मतलब है टकराने के, जब टकराई हैं आके, इंसिडेंट हुई हैं किसी के साथ, तो टकराने के बाद जब वो वापस जो है उसी मीडियम में वापस जाएंगी। अब ये वाटर के अंदर से आ रही थी, फॉल किया उन्होंने ग्लास के ऊपर, तो ग्लास एक अनदर मीडियम है, तो वो वापस फिर जाएंगी अपने फर्स्ट मीडियम के अंदर ही, तो उसका फर्स्ट मीडियम वाटर है, तो वाटर के अंदर दोबारा वापस चली जाएंगी। तो अब जब वो दोबारा रिफ्लेक्ट होंगी तो अब वो रिफ्लेक्ट भी किसी एंगल के साथ होंगी, ठीक है। तो वो जिस एंगल के साथ रिफ्लेक्ट होंगी उनको हम कहेंगे एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन। तो वो ये कह रहे हैं कि इस रिफ्लेक्शन के अंदर दोनों के जो एंगल हैं वो दोनों बराबर होते हैं, मतलब angle of incidence is equal to angle of reflection, दोनों आपस में बराबर होते हैं। अगर ये आप ये सपोज करें कि 40 डिग्री से आके इसके साथ टकराती हैं, इंसिडेंट होती हैं, तो ये 40 डिग्री से ही वापस जो है रिफ्लेक्ट होंगी। तो यही ये यहाँ पे बात की जा रही है, angle of incidence is equal to the angle of reflection. Ji students, अब क्वेश्चन ये अराइज होता है कि हम जो रिफ्लेक्शन है उसके लिए क्या सेटअप करेंगे, उसके लिए अपरेटस किस तरह यूज़ करेंगे। जी स्टूडेंट्स, तो सिंपल कुछ भी नहीं होगा, आपने रिपल टैंक के अंदर जो वाटर ट्रे है उसके अंदर सिर्फ एक जो है रिफ्लेक्टर का मतलब है आपने कोई डिस्टर्बेंस रखनी है, जिस तरह आपके पास एक ग्लास की स्लैब होनी चाहिए, ठीक है, वो आपने यहाँ पे रख देनी है, ताकि क्योंकि रिफ्लेक्शन हमेशा हमेशा किसी ना किसी हर्डल से टकराने के बाद होती है। अब ये एक हर्डल हमने यहाँ पे रखा हुआ है, मीन्स ये कि जब वेव्स प्रोड्यूस होंगी तो ये एक हर्डल रखा होगा आपने ग्लास का, तो ये वेव्स इसके साथ आके टकराएंगी, टकराने के बाद ये क्या हो जाएंगी, रिफ्लेक्ट हो जाएंगी। जस्ट लाइक this ये वाटर वेव्स आ रही हैं in the form of straight lines, आगे आपने एक बैरियर रखा हुआ है, तो जब आके उसके साथ टकराएंगी तो किसी एंगल के साथ आके टकराएंगी, उसको हम कहेंगे एंगल ऑफ इंसिडेंस। और ये जो एक लाइन है इसको हम कहते हैं नॉर्मल लाइन। नॉर्मल लाइन एक ऐसी लाइन होती है जो कि 90 एंगल पे होती है, 90 डिग्रीज़ पे होती है। तो ये नॉर्मल के अलोंग आके ये टकराएंगी और इसको हम कहेंगे एंगल ऑफ इंसिडेंस। तो ये एक हर्डल है जी। तो टकराने के बाद क्या होगा कि वो रिफ्लेक्ट हो जाएंगी, ठीक है, एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन बनाएंगी, किसी एंगल से रिफ्लेक्ट होंगी। तो देखें ये रिफ्लेक्ट डाउनवर्ड हो गई हैं, इनको हम कहेंगे रिफ्लेक्टेड वेव्स, ठीक है। तो ये किसी एंगल से रिफ्लेक्ट होंगी अलोंग the hurdle, ये हर्डल है। अगर ये हर्डल नहीं होगा तो ये बिल्कुल सीधी गुजरती जाएंगी।
किसी डिस्टर्बेंस से टकराने के बाद ही वो अपना रास्ता चेंज करेंगी। तो उन्होंने अपना पाथ चेंज कर लिया है, तो इसी वजह से हम इसको रिफ्लेक्टेड वेव कह रहे हैं। तो ये इस हर्डल की वजह से हुआ। जी स्टूडेंट्स, तो ये देखें, ये जो वाटर है ये फर्स्ट मीडियम है, ये आपको सपोज करें ग्लास स्लैब है, तो ये क्या है, ये सेकंड मीडियम है। देखें ये जो वाटर वेव्स प्रोड्यूस हो रही हैं ये टकराती हैं जाके सेकंड मीडियम के साथ, टकराने के बाद ये दोबारा फिर फर्स्ट मीडियम में ही आ जाती हैं, ठीक है। तो ये देखें ये टकराने के बाद जो है ये क्या होती हैं, ये अपना रास्ता तब्दील करती हैं और फर्स्ट मीडियम में आ जाती हैं। इसको हम कहते हैं रिफ्लेक्शन, ठीक है। जी स्टूडेंट्स, ये बिल्कुल इसी तरह हुआ है कि वाटर वेव्स जो हैं ये टकराई हैं जाके स्लैब के साथ इंसिडेंट एंगल पे, और उन्होंने अपना रास्ता चेंज कर लिया और वो क्या हो गई हैं, अब ये रिफ्लेक्टेड वेव्स हैं। जी students, place a barrier in the ripple tank, the water waves will reflect from the barrier, barrier से रिफ्लेक्ट होंगी। If the barrier is placed at an angle to wave fronts, किसी एंगल पर रखा जाएगा। The reflected waves can be seen to obey the law of reflection. Law of reflection का मतलब है कि एंगल ऑफ इंसिडेंस बराबर किसके होगा, एंगल ऑफ, ऑफ रिफ्लेक्शन के, इसी को ही लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन कहा जाता है। The angle of incidence along the normal will be equal to the angle of reflected waves. तो इसी को ही हम कहते हैं, लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन। तो यही बेसिकली रिफ्लेक्शन थी। I hope students आप लोगों को समझ लग गई होगी कि जो वाटर वेव्स हैं वो किस तरह रिफ्लेक्ट होती हैं, ठीक है, और उनके अंदर एंगल ऑफ इंसिडेंट और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन में क्या चेंज आता है। तो I hope, okay ji students, अल्लाह हाफिज़।